नमस्कार साथियो स्वागत है आप सभी प्यारे मित्रों का परबोत क्लासेज के यूट्यूब चैनल में साथियो आज की जो फिर से अपनी परशनोत्री है वो रितिकाल से संबंदित और वीडियो दूसरा चल रहा अपना तो हम बात करते हैं रितिकाल के परशनों के बारे मे और परशन संक्या आज की जो अपनी है 306 से जो है आपके 400 तक रहने वाली है तो आज के अपना जो पहला परशन है उसके बारे में हम बात करते हैं आज का तो पहला और आपके जो परशनों तरीका है वो 306 नमबर का परशन है तो हम बात करते हैं परशन के बारे में सबसे पहला पर्षन आपके सामने रिति काल के संदर्ब में रिति कावे किसे कहते हैं, अगर हम बात करते हैं इनके उप्सन के बारे में, तो पहला उप्सन आपके सामने जिसकी रचना विशिष्ट पदत्ती अत्वा नीमों को दरश्टी में रखर की गई हो, टो पहला पर भारति रिति कावे किसे कहते हैं, तो जो आपकी विशिष्ट पदत्ती अत्वा नीमों को दरश्टी में रखर की गई हो, ग्रेक रितिकावे किसे कहते हैं तो जिसकी रचना विशिष्ट पदती अत्वा निमों को दर्ष्टी में रखकर की गई हो तो रितिकावे कहलाता है तो आपका जो ए नंबर का उप्षन है बिल्कुल सई उत्तर हो जाएगा अगले पर्षन के बारे में हम बात करते हैं 337 नंबर का पर्षन है आपका निमों लिकित में से क्या रितिमुक्त कविता की विशेष्टा नहीं है जो आपके कौन सी है कौन सी रितिमुक्त कविता है उसकी विशेष्टा नहीं है तो नहीं वाली पूछरा आपको ए नंबर का उप्षन है रितिमुक्त कवियों का प्रेम वेता परदान है तो साथ ये तो आपने जो है इस से जेस्ट पहले वाली वीडियो थी उसके अंदर भी जो है आपने ये वाली जो विशेश्ता देखी थी कि रिती मुक्त कवियों का प्रेम वर्णन वेता परदान है साथ विशेश्ता नहीं वाला पूच रहा है तो विशेश्ता को चारों अच्छे से पढ़ना है जो आपकी प्राचिन कावे प्रेम में उद्दाता है रिती बद कवियों जैसी एंदरी वासना नहीं प्राचिन कावे की प्रमपरा का नूसरन इनकी उलेकनी विशेश्ता है तो नहीं है साथ यो प्राचिन कावे की प्रमपरा कहां से हो जाएगी तो यह आपका जो है तीनसु सतता नंबर के जो उप्षन है उसमें आपका बी नंबर का उप्षन है इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा यही जो है आपके रिती वुक्त कवियों जैस्ता नहीं है इसके बाद अगले प्राचिन के बारे में हम बात करते हैं गनान अंद की कावे बहसा थी जो अगर हम बात करते हैं गनान अंद की इंको आप तरीके से याद हो जाएगी तो जाएगी इनके सुजान सार कोंसी सुजान सार एक हो जाएगी इनकी इस्क लता इस्क लता एक हो जाएगी इनकी विरहय लिला विरहय लिला एक रचना हो जाएगी इनकी वियोग बेली वियोग बेली ठीक है आदी जिसे उनकी बहुत सार रिचनाई है तो वे आपके किसको जागी गनानंद की रिचनाई कौन कौन सी सुजान सार इसकलता विरह लिला और वियोग वेली पिछली बार आपके जो एक्जामे पर्शन पूचा गया था वो इस परकार से पूचा गया कि निवन में से गनानंद की रिचना नहीं है अब देखलो अगर आपको उनके रिचना सही बताने के लिए उनके सारी रिचना याद करने पड़ेगी तभी आप जो है नई वाला यहां पर इनकी भासा के बारे में पूचा गया है तो आपका डी नंबर का जो अप्षन है यहां पर सही उत्तर हो जाएगा इसके बाद अगले पर्शन के बारे में बात करती हूं तीन सो नेवासी नंबर का पर्शन है के सवदास का अलंकार पर आदरित गरंथ कोन सा है जो सात्यों के सवदास है इनका अलंकार पर आदरित कोन सा गरंथ है पहला उप्षन आपके सामने विज्ञान गिता जिसकी रचना कभूई थी तो 1610 इसवी में दूसरा है रशिक पि कौन सा है तो कवी पिरिया है जो इनके अलंकार पर one crafts पर अधरित गरंथ हैं अलंकार पर आदरित अच्रिक नहीं है कुंसा गरंथ कवी पिरिया तो आपका यहां पे चोट्य नंबर का option है प्लकूल सहीं उत्तर हो जाएगा अगले पर्षन के बारे में हम बात करते हैं 380 नंबर का पर्षन है मेरी बाव बादा हरो दोहा निवन में से किस कवी का है मेरी बाव बादा हरो किस कवी का है ये दोहा सातियों तो हम बात करते हैं सबसे पहले नंबर के उप्षन के बारे में बिहारी जी का बी नंबर का उप्षन है कबीरदास सी नंबर का उप्षन है और दी नमबर का उप्षन चोते नमबर का उप्षन आपका रस्कान तो साथ यह मेरी बहु बादा हरो यह आपके जो है बिहारी जी है इनका दोवा है इनकी जो यह दोवा है यह पंक्ति है आपकी मेरी बहु बादा हरो इनकी जो रचना है बिहारी ससाई उससे लिए गई है उससे लिया गया है कौन सा मेरी बहु बादा हरो इसमें जो है आपके क्या दिया गया इसके गर व्याक्या करें हम तो इसमें गरीब लोगों की समझ्या को खतम करने की बात कही जाती है किसके अंदर इस पंक्ति की माध्यम से किसमें मेरी बहु बादा हरो इसके अंदर जो है यापकी बियारी सथिय से ली घई है उर इसके लिए और तो जिसमें गरीब पर्षन के बारे में हम बात करते हैं साथ यो आपके पर्षन है 381 केसव दास महा कवी यह रितिकावे के परतम उन्नायक है कतन किस कवी का है जो साथ यह आपके सामने कथन दिया होगा है मोश्ट है एक्जाम के दरश्टी से आपके लिए भी मोश्ट भी है केसव दास महा कवी यह रितिकावे के परतम उन्नायक है कतन किस कवी का है अगर हम A नंबर के उप्षन के बारे में बात करें तो बच्चन सिंग का B नंबर का उप्षन नंदुलारे वाजबेई C नंबर का उप्षन आपके सामने राम सवरुप चत्रुवेदी और D नंबर का उप्षन है नगेदर जी तो साथ यह कतन कहने वाले को जाएंगे आपके नंदुलारे वाजबेई इन्होंने कहा था कि केसव दास महा कवी यह रितिकावे के परतम उन्नायक है तो आपका B नंबर का जो उप्षन है यहाँ पे सई उत्तर हो जाएगा इसके बाद अगले परशन के बारे में हम बात करते हैं कैसमस कर्थ के क्लाशिक पंडित थे कतन किस कवी का है मोच्ट सातियों कि इस संसक्रद के क्लासिक पंडित के से कहा जाता है तो कैसवधाज को चाता है अब इनको कहा किसने था तो आपके सामने a नंबर का उसन रहारी प्रशार दिवे दी वी नंबर का उसन governo बच्चन सिंह देनबर का उसनएए रामशृःप plastic तर्वेदी ना के सामने मावीर प्रशार दिवेदी तो सातियो केसव संस्कृत के क्लासिक पंडित ते यह किसने कहा था तो आपके बत्चन शिंह इन्हों हैं निवन में से कैसा उदाष की रचनाओं का सई करम है उनका सई करम पूचा गया आपको कि एंज का सई करम कौन सा हो जाएगा तो आपको बैसे भी हैं जो सामने देखने को मिल रहा है पहले दिखना स्थाय गगया है तो यह मानू में इसका उत्तर आपको देखने को मिल तो अंदा वह भी लगा सकता कि सका उत्तर कौन सा हो जाएगा क्योंकि आपको सामने हैं उत्तर पताने का क्या यहां इसकी वाद आपके कभी पिरिया 601 राम चंदरी का दूसरे नबर पर आपके यह आ जाएगी राम चंदरी का जो है शोला सो एक इसवी को कभी आपके शोला सो एक हो गई राम चंदरी का भी है जो आपके 6021 ठीक है? और इसका अगर हम बात करते है तो छंद मला 607 छंद मला 607 और आपके विज्यान गिता इसमें है नहीं आपके राम चंदरी का 1621 तो यहां हम बात करते हैं आपके एक नमबर पर रसिक पिरिया, दो नमबर पर कवी पिरिया तीन नमबर पे आपके जो है रामसेंदरी का और चार नमबर पे आपके छंद माला यहां पे छंद माला है ठीक है तो एक दो तीन चार पहले से यह सही करम में जम्मी हुई है तो आपका यहां पे जो उप्षन रहेगा वो एक दो तीन चार नमबर का उप्षन रहेगा ठीक है इसके बाद अगले पर्षन के बारे में हम बात करते हैं अगला पर्षन आपका 344 नमबर का निवन में से रिती बद कवी नहीं है साथ रिती बद कवी की बारे में पोचा गया है कि रिती बद कवी नहीं है A नमबर का उप्षन है मतिराम लो भूसन जो है आपके रित्वध्ध है कैसावदास हो गए आपके और अगर हम लाटकरते मतिरांगी स्वुशन और और कभी कहलाते हैं थीक है अगले परशन के बारे हमाद करते हैं 385 नमर का परशन है निमुकित में से कौन सा भूसन की रचना नहीं है कौन सी नहीं है अगर हम यहां पर बात करते हैं आपके। अगर साथ यहां बात करते हैं आपके कवी भूसन की रचना है किसकी है कैसवदास की रचना है तो आपके रतन भावनी कैसवदास की हो जाएगी बाकि सीवा बावनी शिवराज भूसन और यहां बात करते हैं पहले नंबर के विसेष्टा नहीं है कि नहीं कौन सी जो है आपके जितिमुक्त कविता की विशेशता नहीं है यहां हम बात करते हैं पहले नंबर के उप्षन के बारे में जितिमुक्त कवियों का प्रेम वर्णन व्यता प्रदान है बी नंबर का उप्षन है दूसर नंबर का उप्षन है प्राचिन कावे प्रम्परा का अनुसरन इनकी उलेखनी विशेशता है ती नंबर का उप्षना इनके प्रेम में उद्दाता है रितिबद कव्यों जैसी एंद्री वासना नहीं है इस कव्यों की प्रेमानु भूति को आत्मा भी विखते की सेली में वस्तान प्राप्त हुआ है तो साथ यह जो पर्षना आपके साथ पहले भी आ चुका है तो कोई बात नीं फिर से दुबारा आपके जो प्रेंटिंग में सकती है प्राचिन कावे प्रम्परा का नुसरन इनकी उलेखनी रचना नहीं है तो आपका यहां भी जो दूसरे नंबर का उप्षन है बिल्क किया गया साथ कुछ सब्सक्राइब से नहीं निकलते हैं लोग सई जो उनका उच्चारण नहीं कर बाती हूं तो आप उनको जहें तोड़ा इग्नोर करने कोशिस करें क्योंकि निम लिकित जो आपके निमनांकित में से किस गरंत में सही काव्यांगों का विवेचन सर्वा किया गया है अगर यहां पॉच्छा गया है तो सबसे पहले हम बात करते हैं तो यहां हम क्यांद करते हैं तो सात्यों काम्यांगों का विवेचन सर्वांग क्या गया है आपके रस विलास में किया गया है ललीत ला लाम में किया गया है उस्फराण भु सन्भा We आपके सर्वांग विक्षर्ण रचना नहीं है ज़कस की साथ है आपकर रचना के बारे में बात करने आपके चिन्ता ठ talk कि एप चिन्ता तिरपार्टी की रचना आइं तेक्र यह आपके सर्वांग विवेचन रचना नहीं है तो आपका यहां पर डी नंबर का जो अप्सन है सही उत्तर हो जाएगा इसके बाद अगले पर्शन के बारे में हम बात करते हैं जरम काल के अनुसार इन कवियों का सही काल लानुकरम हैं साथ यह काल करम का आदार पर आपको जो हैं अच्छे से एक-एक कविका जो है काल करम याद रखना है उनका जनम कभ वह था ठीक है जनम की दरिश्टी से आपको यहाद रखना है कि किसको जो जनम है कभ वह था तो सबसे पहले हम यहां बात करते हैं आपके देव केशो दास चिंतामणी और वापस के सवदास त तो देव का रचनाकाल जो जनम में वक्व हुआ था 1603 ACV में, केसवदास का 1555 ACV में जनम हुआ था, चिंता मणे की बारे में हम बात करते साथ यह तो 1609 ACV में इनका जनम हुआ था, और केसवदास का वही 1555, ठीक है, तो अब आपका जो यहाँ पे हैं, पहले नंबर का उप्षन तो आपके जो हैं कट गया, और आपका जो सिय नंबर का उप्षन है वो भी कट गया, बचा आपका दूसरा और चोटा, D, B और D नंबर का उप्षन है, अब इसके बाद हम बात करते हैं, चिंता मणी आ रहा है, बी में, और जो आपका D नंबर का उप्षन है, उसमें पदमाकर आ रहा है, तो चिंता मणी का जो जनम है, वो 1609 इसवी है, और पदमाकर के बारे हम बात करते हैं, तो साथ यहीं जो अपना है, वो D नंबर का उप् देव का जो है आपके 1613 इस्वी में हुआ है और पदमाकर का जनम के बारे हम बात करते हैं तो 1753 इस्वी में इनका जनम हुआ है तो आपका जो B नंबर का ओप्षन है यहाँ पे केसवदास, चिंतवन तिरपाटी, देव और पदमाकर तो आपका यहाँ पे जो हो जाएगा B नंबर का ओप्षन है यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा अगले परशन के बारे में हम बात करते हैं अगला परशन है केसव के तुलना बेन जोनसन से की जा सकती है केसव वेंगय के सपल कवी है साथ आपके सामने जो है यह कतन है एक कि किसका है यह कतन है केसव की तुलना बेन जुनसन से की जा सकती है केसव वेंगे के सपल कवी है यह किस ने कहा था तो आपके सामने ए उप्सन है बच्चन सिंग ने बी उप्सन है रामकमार वर्मा ने सी उप्सन आपके सामने अगे ने और D option है इन में से कोई नहीं यहां अगर हम सही उत्तर के बारें बात करें साथ यह तो आपका 300 नेवासी नंबर का जो person है इसमें जो again है इन्होंने कहा था कि केसव के तुलना बेन जोनसन से की जा सकती है केसव वेंगे के सपल कवी है तो किसने कहा था यह अगे इन्हें कहा था तो आपका यहां पर C नंबर का जो option है सही उत्तर हो जाएगा अगले person के बारे में हम बात करते हैं बोदा का असली नाम क्या था साथ यह अगर हम यहां बात करते हैं बोदा का असली नाम क्या था ए नमबर का उप्शन बुद्धी राम, C, B नमबर का उप्शन सुबोध चंदर, C नमबर का उप्शन बुद्धी सेन और D नमबर का उप्शन प्रबोध चंदर तो साथ यो बोधा का अचली नाम क्या था आपके तो बुद्धी सेन क्या था बुद्धी सेन आपका यहां पर जो है नमर का ओप goofyसण हैं बिल्कुल छेट शिख इन्होंने यह का था इनको किस नाम से बधा नाम से उपनाम इनको कौन कहा था था पंद्नानरेज खेट-सिंग ने इनको बधा नाम से पुकारा था हुख जाल चंदरी का नाम से किसने की तो पहला नंबर का आपके सामने ललू लाल बी नंबर का उप्सना जगनात दास रतना कर और डी नंबर का उप्सना अंबी का दत व्यास तो साथों यह हम बात करते हैं कि इनको जो रचना लाल संधरी का किस ने की ती तो ललू लालन kingdom दे जो है इसकी रचना केती कि इसकी लाल चतरी का चीजिए המעे नाम चे है रचना किसने केती ठीक है यह लाल चंदर का रचना है तो सई उत्तर हो जाएगा इसकी बाद आगे हम बात करते हैं कवी जो जिस परकार सवेदन सील और प्रेशन द्रम वाला हर्दे मिलना चाहिए वेशा वेशा कैसो को नहीं मिलाता कतन किस कवी ने दिया है साथ यो आपके सामने परशन है तीन सु बराणवा नंबर का परशन है कवी को जिस परकार का सवेदन सील और प्रेशन द्रम वाला हर्दे मिलना चाहिए वेशा कैसो को नहीं मिलाता कतन किस कवी ने दिया था अगर यहां पर हम ऑप्षन के बारें बात करते हैं ए नंबर का आप्षन हजारी परसाद दिवेदी बी नंबर का आप्षन है रामकुमार वरमा सी नंबर का उप्षन है रामशुरुप चतरवेदी और दी नंबर का उप्षन है इन में से कोई नहीं तो साथ यहां हम बात करते हैं कि कहने वाले आपके आचारी परसाद दिवेदी है इन्होंने यह कतन दिया था कि कभी को जिस परकार सवेदन सील और दर्म वाला हर्दे मिलना चीए वेसा कैसों को नहीं मिलाता तो यह कतन किस ने कहा था आपके आचारी है बिखरी दास की सी नंबर का ऑप्चनाओं नंदयन कोँ चाहिए नीर्न है कोण सी और नीर्न पिंगल चंदोटन मुत पिंगल तिंगल यह रचना ओजाएगे इनकी हो यह की वोघे यह चला नहीं है कि दिख सरेज़ना ने deportıs आया जो दो गंटे की हो जाएगी कुछ मैत पूर्ण है जिनके बारे में हम यहां पर चर्चा कर लेते हैं ठीक है इसके बाद अगली परशन के बारे में हम बात करते हैं बिहारी की बहसा चलती होने पर भी सहीते का यह कतन किसका है यह नंबर का आपके सामने डॉक्टर किसका है तो आपके राचारे रामचंदर सुकल जी है इन्होंने ही कहा था बिहरी की बासा चलती होने पर भी साहित देख हैं तो इकतन किसका हो जाएगा आपके आपका डी नंबर का उप्सन है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अगले पर्षन के बारे में हम बात करते हैं कोक सार किसकी रचना है साथ आपके सामने रचना है कोक सार किसकी रचना है एनकी रचना कार हो जाएंगे तो इसकी किसकी रचना है यह कोक सार गना नंद की रचना है अगले पर्षन के बारे में हम बात करते हैं आपके सामने कतन दिया हुआ है 396 नंबर का पर्षन है केसव केवल उक्ती वेचित्रें सब्द किरडा के प्रेमी थे जीवन के नाना गंबीर यह मारमिक वक्सव पर उनकी द्रश्टी नहीं थी अता यह मुक्तक रचना के उप्रोक्त ते परबंद रचना के नहीं परबंद रचना के यूग्ये ना तो के केसव में अनुभूती ती ना सकती ती यह कतन किसका है साथ यो इस कतन की बारे हम बात करते हैं आचारे रामचंदर सुक जी का यह फिर डॉक्टर रामकुमार वर्मा का सी अप्सट आई आचारे अजारी परसाद दिवेदी और डी नंबर का जो अप्सटन है डॉक्टर न परबंद रचना के नहीं परबंद रचना के योग्या ना तो केसव में नुपूती ती नहीं सकती ठीक है तो आपका यहां पर जो है ए नंबर का उप्सन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसके बाद अगले परशन के बारे में हम बात करते हैं कुंदन को रंग फिको लगे जलके अती अंगन चारू गुराई यह पंक्ति किसकी है तो यहां हम बात करते हैं आपके अगले परशन के बारे में हम बात करते हैं 388 नंबर का परशन है तिम चमात चैंचल नयन बीच गूट पटजिन यहां पंक्ति किसकी है तो साथ यहां पर चैंचल नयन बीच गूट पटजीन यह पंक्ति जो है आपकी बिहारी जीकी है किसकी बिहारी जीकी तो आपका यहां पर जो है वी नंबर का ऑप्सन सही उत्तर हो जाएगा अगले परशन के बारे में हम बात करते हैं तीनिसोग नन्यान्य नमर का पर्षना अपनी अपनी रिती के कावे और कभी रिती यहां पंकती हैं पियारी की है भूसन की है या फिर देव की है तो यह पंकती किसको जाएगी आपके देव की, D no. का जो उप्शन है आपका यहा पे सई उत्तर हो जाएगा, कि अपनी इपनी रिती के काभिया और कभी रिती है, ये पंक्ति किस की है तो आपके देव की हो जाएगी, आज का जो अंतिम पर्षन है साथियो वो आपका फिर से कतन है 400 नंबर का पर्षन है कैसे उको कवी हर्दे नहीं मिलाता उनमें वह सह हर्देता और भावकता भी नहीं थी जो एक कवी में होनी चाहिए वे संस्कृत साहिते में से समगरी लेकर अपने पंडिते और अचना कोसल की दाग जमाना चाहते थे पर इस कारे में सपलता प्राफ्ट करने के लिए बासा पर जैसा अधिकार होना चीए वेसा प्राफ्ट नहीं था यह कतन किसका है सातियो तो आचारे रामचंदर सुकल जी का रामकुमार वर्मा का रामसरुप चतुरवेदी का या पिर महाविर प्रसाद दिवेदी जी का तो साथो यहां हम बात करते हैं तो आचारे रामचंदर सुकल जी ने कहा था कैसव दास के बारे में कि कैसव को कवी हर्दे नहीं मिलता था उनमें वह सहर्देता और बहुकता भी नहीं थी जो एक कवी में होनी चाहिए वे संस्कर साहिते से समगरी अपने पंडिते और अचना कोसल की धाग जमाना चाहते थे पर इस कारे में सपलता फराफ्ट करने के लिए बहसा पर जैसा अधिकार होना चीए वेसा फराफ्ट नहीं था तो यह किसका कतन है आचारे रामचंदर सुकल जी का है और बिल्कुल सब्सक्राइब करके और अपने साथी लोगों को अपने चैनल है यूट्यूब चैनल इससे जोड़ने की कुशिस करें ताकि उनको भी जो है लाब मिल सके अगर किसी साथी को या फिर किसी स्टुडेंट को यह पीडिये चीए तो हमारा टेलिग्राम चैनल है प्रभूत क्ल अपने वादे